Hello everyone, welcome back to my channel aspirants Udaan. So आज है 28 जुलाई, तो शुरुआत करते हैं अपने दिन की himachal अपडेट्स के साथ। वीडियो पर आने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। सो बात करते हैं अपनी आज की हाईलाइट की। सो यहाँ पे आप देख सकते हो कोरोना रिस्ट्रिक्शंस। Himachal के स्कूलों में विद्यार्थियों, शिक्षकों के लिए फेस मास्क अनिवार्य है। आपको पता ही है कोरोना जो है तेज़ी से अगेन जो है फैलता जा रहा है, तो इसके लिए जो है जो हमारी बरसात की छुट्टियां हैं वो ख़त्म होने को आई है। 30 जुलाई से जो है अगेन आपके स्कूल जो है स्टार्ट होने वाले हैं। तो इसमें ये है कि पहले जो था मास्क अनिवार्य था, उसके बाद जो था मास्क जो था वो हटा दिया था, कुछ लोग पहनते थे कुछ नहीं पहनते थे। तो अगेन जो है मास्क जो है वो कंपलसरी हो गया स्टूडेंट्स के लिए और टीचर्स के लिए। और साथ में जो उनका वो, वो होता था कि दो गज की दूरी में बैठना, अगेन वो चीज़ें जो है वो रिस्ट्रिक्शन जो है फिर से स्कूलों में जारी हो गई है। वैसे बहुत अच्छी चीज़ है ये, क्योंकि कोरोना फिर से फैल रहा है तो अच्छा है कि हम ये जो हमारे नियम हैं इनको इनका जो है पालन करना अगेन स्टार्ट कर दें। तो थर्टी जुलाई से जो है बरसात की छुट्टियाँ ख़त्म हो रही है। सो नेक्स्ट news आती है हमारी himachal वेदर से। Himachal के लाहौल में दो जगह बादल फटे, kangra में बहने बहने और बिजली गिरने से दो लोगों की मौत। तो आपको पता ही है जगह जगह जो है मौसम ख़राब है जिससे बादल फट रहे हैं, और जो हमारी बादल फट रहे हैं तो बाढ़ आ रही है, कई घर जो है घर गौशालाएँ वगैरह जो है बहती जा रही हैं। तो यहाँ पर भी हुआ कि जो हमारा लाहौल है वहाँ पे भी दो जगह जो था एक साथ बादल फटे थे कल, तो जिससे जो है himachal में himachal में पानी का स्तर भी, भारी बारिश हुई, पानी का स्तर भी लाहौल से जो है नालों में जो है तेज़ रफ्तार से काफ़ी ज़्यादा नुकसान करता हुआ बह रहा था। जिला kangra में खड्ड में बहने और बिजली गिरने से दो लोगों की मौत हो गई है। बादल फटने से लाहौल में तेज जो तेजिंग नाले में बाढ़ आ गई, एक पुलिया दो बाइक सहित सत्तर मीटर मीटर सड़क बह गई। किन्नौर में सांगला वैली के गंगा रंग और थेम रंग नाले में भी बाढ़ आने से दो पुल जो हैं वो बह गए हैं। सो जो मनाली का मनाली लेह हाईवे है वो पंद्रह घंटे तक ठप रहा था। साथ में आप देख सकते हो कि बासी बिजली ट्रांसफार्मर और उन्नीस पेयजल योजनाएं भी इसके साथ ठप रही थी। नेक्स्ट news है हमारी shimla बस एक्सीडेंट। बस के नीचे तीन घंटे दबा रहा युवक, घटनास्थल पर रहा अव्यवस्था का आलम। राजधानी से सटे हीरानगर के पास हुए बस हादसे ने सरकार के आपदा प्रबंधन के दावों की पोल खोलकर रख दी है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि घटनास्थल में जो है काफ़ी देर तक जो है वहाँ पर जो है कई घंटों तक जो है वहाँ पे लोग जो है दबे रहे, बट उन तक जो है सुविधाएँ पूरी तरह से नहीं मिली, जिससे जो है घायलों का अस्पताल पहुँचने के लिए एंबुलेंस भी और टाइमली नहीं आ पाई। तो इससे जो है लोग जो है बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ा, जो कि बस के नीचे दबे रहे। उसके बाद अगली हमारी news है तो अग्निवीर भर्ती से हमारी news आती है। अग्निवीरों के लिए 30 अगस्त तक आवेदन, shimla के रामपुर में होगी भर्ती रैली। सो मैंने आपको पिछले कुछ दिन पहले भी आपको अग्निवीर की भर्ती के लिए जो है आपको बताया था कि कब तक आवेदन कर सकते हो। उस दिन जो है मैंने आपको district Shimla sorry district mandi के लिए बताया था कि जो आपका पड्डल ग्राउंड है वहाँ पर आपकी भर्ती होगी। तो यहाँ पर भी यही कहा है कि यहाँ पर shimla डिस्ट्रिक्ट के रामपुर में जो है आपकी भर्ती रैली जो है वो होगी। तो यहाँ पर जो है तीस अगस्त तक जो है अब आप इसका पंजीकरण कर सकते हो। साथ में इन्होंने कहा है कि shimla, solan, सिरमौर और किन्नौर जिला इनके युवक जो है वो उनकी भर्ती जो होगी वो रामपुर में, रामपुर बुशहर में भर्ती रैली जो होगी वो की आयोजित की जाएगी। साथ में यहाँ पे लिखा हुआ है कि 11 अक्टूबर तक आपके एडमिट कार्ड, जो पंजीकरण के बाद 27 सितंबर से 11 अक्टूबर तक जो है आपके एडमिट कार्ड भी जारी कर दिए जाएँगे। तो इनकी वेबसाइट पर आप चेक करते रहना कि कब तक आवेदन करना है और कब कब आपके एडमिट कार्ड आ, आ जाएँगे। नेक्स्ट news की बात करते हैं। नेक्स्ट news है हमारी hp टेट से रिलेटेड। hp टेट 2022 himachal में टीजीटी नॉन मेडिकल और भाषा अध्यापक की टेट का शेड्यूल जारी। सो आपको पता है अभी हाल ही में हमारा टेट का जो परीक्षा हुई थी वो आयोजित हुई थी और यहाँ पर इन्होंने क्या कहा है कि जो नॉन मेडिकल और भाषा अध्यापक है उनका भी शेड्यूल जारी कर दिया है। तो टेट नॉन मेडिकल और भाषा अध्यापक, देखो परीक्षा टेट का शेड्यूल जारी। परीक्षार्थी लिखित परीक्षाओं के लिए अपने एडमिट कार्ड बोर्ड की वेबसाइट से डाउनलोड कर ले। Himachal प्रदेश बोर्ड जो है धर्मशाला, उनकी वेबसाइट से जो है आपको अपना अपना एडमिट कार्ड जो है डाउनलोड करना है। साथ में हम यहाँ पे बात करेंगे हमारे नेक्स्ट news की। सो नेक्स्ट news है हमारी चार और पाँच अगस्त को होगी काउंसलिंग। सो यहाँ पर आप देख सकते हो साथ में इन्होंने यहाँ पे बोला है एमबीए और एम टेक की काउंसलिंग और इंटरव्यू का शेड्यूल अलग से जारी किया जाएगा। सो, आपको पता ही है कि यहाँ पर जो है हमारे hpu में जो है काउंसलिंग का शेड्यूल वगैरह जारी कर रही है धीरे धीरे से। जो हमारा बीए फाइनल का रिज़ल्ट था वो भी हमारा आ गया था, जिसके बाद जो है हमारे जो काउंसलिंग काउंसलिंग शेड्यूल है वो अब स्टार्ट हो गया है। तो आप यहाँ पे देखना कि धीरे धीरे यहाँ पे शेड्यूल जो है वो जारी करते जा रहे हैं। साथ में जो इन्होंने कहा है कि यहाँ पे चार और पाँच अगस्त की होगी काउंसलिंग। तो कौन सी काउंसलिंग है यहाँ पे सब कुछ लिखा हुआ है, बाकी वीडियो लंबी हो जाएगी तो आप फुल news जो है इसकी पढ़ सकते हो। और साथ में इनकी वेबसाइट पर जाकर आप चेक करते रहना कि आपकी काउंसलिंग कब कब तक होगी। साथ में बीएड की काउंसलिंग भी जो है वो बहुत जल्दी आने वाली है। बच्चों की बहुत ज़्यादा क्वेरी आ रही थी कि बीएड की जो काउंसलिंग है वो कब आएगी, तो वो भी बहुत जल्द जो है विद इन वीक जो है आपकी काउंसलिंग शायद आ जाए। नेक्स्ट हम बात करते हैं H P S S C result से। तो फायरमैन भर्ती की शारीरिक दक्षता परीक्षा का परिणाम घोषित, मूल्यांकन की तिथि तय। H P S S B भी जो है अब जल्दी जल्दी जो है रिज़ल्ट निकाल रहा है, क्योंकि इनकी जो है नेक्स्ट पोस्ट का जो उन्होंने शेड्यूल है, डेट ऑफ एग्ज़ाम है, वो भी जारी कर दिया है। तो इसीलिए ये जो पुराना जो भी इनके रिज़ल्ट पेंडिंग बचे हैं वो उनको जो है डिक्लेयर करने की जल्दी जल्दी कोशिश कर रहे हैं। तो हर रोज़ इनका कोई ना कोई रिज़ल्ट जो है वो डिक्लेयर होता रहता है। तो साथ में यहाँ पे इन्होंने जो है पिछले कल जो है 916 पोस्ट कोड का जो फायरमैन की 43 पदों के लिए भर्ती थी उसका जो रिज़ल्ट है वो तैयार कर दिया है। साथ में इन्होंने मूल्यांकन तिथि भी यहाँ पे तय कर दी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो था 2021 में आवेदन थे इसके जो भरे गए थे, 14 नंबर को इसके एग्ज़ाम हुआ था। तो आप देख सकते हो कि कितने टाइम के बाद जो है यहाँ पर जो है उसका एग्ज़ाम का रिज़ल्ट निकला है। तो यहाँ पे आप देख सकते थे कि उत्तीर्ण करने वाले सात सौ बहत्तर अभ्यर्थियों को सतारह मई से लेकर 21 मई 2022 तक आयोजित शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए बुलाया गया। शारीरिक दक्षता परीक्षा में 445 अभ्यर्थी उपस्थित रहे, जबकि तीन सौ सत्ताईस अभ्यर्थी अनुपस्थित रहे। तो काफ़ी यहाँ पे भी देख सकते हो कि कितने गैप पड़ा था, कि कितने कम विद्यार्थी यहाँ पे उस दिन जो है अनु सॉरी उपस्थित थे। तो आयोग ने अब मेरिट में रहने वाले छियासी अभ्यर्थियों का चयन सात सितंबर 2022 को होने वाली पंद्रह अंकों की मूल्यांकन परीक्षा के लिए किया गया। तो सात सितंबर को जो है वो पंद्रह अंक की जो मूल्यांकन परीक्षा है उसका शेड्यूल भी जारी हो गया है। नेक्स्ट news है हमारी एस पी यू मंडी से। तो जैसे मैंने आपको बताया कि hpu की जो काउंसलिंग चली है, तो अब एस पी यू यू जो हमारी सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी है उन्होंने भी एक नोटिस जारी किया है। hpu और एस पी यू ने एक ही दिन तय कर दी तीन पीजी कोर्स की काउंसलिंग। सो एस पी यू के जारी किए पीजी कोर्स के काउंसलिंग शेड्यूल में दो अगस्त को एमएससी बॉटनी, जूलॉजी और एनवायरमेंटल साइंस की तिथियां निर्धारण की है। तो आपको मैंने वो भी बताया था, पीछे भी बताया था कि hpu ने भी जारी की हुई है और अब एसपीयू ने भी जो है हमारी दो को जो है तीन courses MSc botany, zoology, environmental science इनकी जो है काउंसलिंग डेट जो है वो तय कर दी है। hpu भी दो अगस्त को ही इन तीनों को और सेम hpu भी इन्हीं कोर्सेज पर जो है काउंसलिंग दो अगस्त को जो है जारी कर रहा है। नेक्स्ट यहाँ पे लिखा है hpu और एसपीयू में एमएससी के तीन कोर्सों की काउंसलिंग डेट जो है वो निश्चित किया। वह एक ही दिन जो है shimla और मंडी में एक साथ काउंसलिंग में अपीयर नहीं हो पाएंगे। और आपको पता है कि बच्चे जो है वो डबल काउंसलिंग के लिए भी भरेंगे, hpu के लिए भी भरेंगे और एसपीयू के। बट आपको यहाँ पे लिखा हुआ है कि एक ही दिन है, तो अब पता नहीं इसके बारे में अब मुझे पूरा पढ़ना पड़ेगा। जैसे मुझे इसके बारे में कुछ भी नोटिफिकेशन मिलती है तो मैं आप तक जो है उसको ज़रूर लाने की कोशिश करूँगी। सो आज की वीडियो में इतना ही। होप सो आपको वीडियो यूज़फुल लगी हो। तो हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए नई नई अपडेट्स पाने के लिए, नई नई खबरों के लिए। सो आज की वीडियो में इतना ही। Thank you guys.